बीडियो के जानकर के बार में वीडियो में दिखाए कि कच्छव का इस च्छेशा बार में कि कि प्रकार से प्रोचा नहीं देता है ये चैनल वीडियो में दिखाए कि किसी भी दुश्य के लिए जिम्हेदार नहीं है इसके पहले भी मैंने टर्टल के उपर दो वीडियो बनाए जिनकी लिंक से आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मुझे आपसे एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी बात करनी है इंडिया में बहुत सारे लोग जिस तरह से पेट डॉक्स, कैट्ज, बॉर्ट्स, फिश रखते हैं उसी तरह से टर्टल कीपर्स की भी संक्या बहुत ज़्यादा है हमारे देश में जाहिर सी बात है अगर आपके घर में टर्टल है तो आप एक टर्टल लवर होंगे बहुत ही बुरी बात लोग करते हैं कि जब ये छोटी बेबी साइस की होते हैं तो बड़े प्यारे दिखते हैं तो इनको अच्छे से रखते हैं पर जब ये बड़े हो जाते हैं तो इनको वो उनकी घर से भाहर छोड़ देते, अबेंडिन कर देते, बिना ये एक बात सोचे कि आपने जिसे बच्पन से इतना बड़ा किया, आपने उसको रेडिमेट स्टिक्स की आदत दिलाई, वो भाहर अपनी जिंदगी कैसे जाएगा, या वो अपना खाना कैसे ढूं तो आज के इस वीडियो का हीरो आपके सामने आने जा रहा है, जो ये है, आप देख सकते हो कि ये बहुत ही बड़ा मेच्वर टर्टल है, तो ये जो टर्टल आप देख रहे हो, अप इसकी साइस देख सकते हो, ये पूरा मच्वर टर्टल है, इसकी जो उमर है वो दो साल है तकरीबन, और ये जो भी आप टर्टल लेके आते हो घर में, जो कोईन साइस के होते हैं, बेबी साइस के टर्टल होते हैं, ये भी उतना सालों बाद आप इसकी साइज देख सकते हो यह बहुत ही बड़ा हो गया है साइज में तो जो मैचूर टर्टल्स होते है वो तकरीवन इतने साइज के हो जाते है और इससे भी बड़ी हो जाएंगे वो अगर आपने इनको ठीक से रखा है तो आज के इस पूरे वीडियो में ह हम देखने वाले हैं तो सबसर पहले हम बात करेंगे इनके प्रॉपर नेम के बार में बहुत से लोगों पो जो है इनका प्रॉपर नेम पता नहीं है एवन जो शॉपकीपर्स होते है वो इनको कई गलत नामों से बुलाता है जैसे कि सिंगापुरी कचवा, हरा कचवा, ग् पॉशन देख सकते हो इसके उपर इनका नाम जो है वो रेडियर पड़ा है और जो दूसरा नाम है इनका जो श्लाइडर की जबी यह कोई उची जगा होती है अगर उची जगा से इनको नीचे वाली जगा पे आना होता है तो यह स्लाइड करके जाते है या बास्किंग एर और आप इनके जो श्यल का नीचे का जो पॉर्शन देख सकते हो वो काफी प्लेन है तो इसके वज़ाए से इनको जो है काफी हेल्प हो जाती है एक जगा से दूसरी जगा पे स्लाइड होके जाने को इसलिए इनका नाम जो है रेडियर स्लाइडर है नाम के बाद अगर हम बात करेंगे बैंड टर्टल्स के बारे में तो इंडिया में बहुत से टर्टल्स जो है वो बैंड है और मोस्टी जो टर्टल्स बैंड होते है वो इंडिजीनियस होते है इसलिए बैंड होते है तो कॉमनली बैंड टर्टल्स जो इंडिया में है वो स सालों से ग्रीन सी टर्टल रखे हैं और भी काफे सारे बैंड टर्टल से जिनके ओपर बहुत सारे लोगों ने वीडियो बना हैं तो आप गूगल से चेक कर सकते हो तो उसके बार में हम ज्यादा बात नहीं करेंगे हम आगे बढ़ते और जो मिट्स और डाउट से बार में वो है कि टर्टल से एक बिमारी करते हैं और टर्टल के उपर बिमारी होती है और अगर इन्हें हम घर में रखेंगे या कई पर भी लेकर जाएंगे तो ये अपने साथ ये बिमारी लेकर जाते हैं तो और बहुत से लोग बोलते हैं कि अगर हम इन्हें चुएंगे तो भी ये बिमारी हमें होगी तो ये मित है और ये सरासर जूट है तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है Actually turtles को बिमारी नहीं होती है ये एक bacteria carry करते है जो Salmonella bacteria होता है और अगर turtle बिमार है या जहाँ पर उसे रखा है वहाँ का पानी अगर bot time से साफ नहीं किया है तो उसका जो shell है तो उसके उपर ये हो सकता है कि अगर आप उसे हाथ लगा और अगर आप hands wash ना करो properly खाने से पहले तो जो Salmonella from the turtle से human को आ सकता है और most importantly खाने से पहले hands wash नहीं किये तो और ये जो bacteria है अगर आप भार का खाना खाते है या पानी पीते है जो contaminated food या water से भी आपको ये Salmonella bacteria हो सकता है और ये जरुरी नहीं कि इनसे ही आपको होगा तो अगर आपने hands wash नहीं किये या ऐसा food खाया या पानी पिया हो जिसमें contaminants हो तो उससे भी आपको ये Salmonella bacteria आ सकता है तो खाने से पहले आपको hands wash करने चाहिए जो एक अच्छी आदत भी होती है क्योंकि bacteria की chances जो हमेशा food सही ज्यादा होते है क्योंकि जब वो digestive system में जाके मिलते है तब ही उसका असर होता है तो ये थी पहली गलत family turtles के बारे में कि अगर हम इने हाथ लगाए तो बिमारी आती है तो ऐसा बिल्कुल नहीं है आपको बस अपने हाथ दोने इनको touch करने के बाद और बहुत से लोगों के घर में जो है pets भी होते हैं तो आपको पता होगा कि doctors भी suggest करते कि अगर आपके dogs ये cats को आप हाथ लगाते हो तो खाने से पहले आपको जो अपने हाथ ठीक से wash करना है तो अब बात करते हैं दूसरे myth के बार में बहुत से लोग बोलते हैं कि अगर आपने turtle खरीदा तो आपको उसे बड़े tank में रखना चाहिए क्योंकि वो छोटे tank में बड़े गानी जो पहला sentence है completely support to the first sentence कि अगर आपने turtle खरीदा है तो आपको जो है इसको बड़े बड़ा space provide करना चाहिए पर जो दूसरी बात है कि अगर इनको छोटे tank में रखा या छोटे space में रखा तो यह बड़ेगा नी और वो आपके घर में अच्छे से set हो गया है तो उसकी growth जो है वो अच्छे से हो जाती है तो मैं आपसे यह कहूँगा कि अगर आप turtles लेते हो तो आपको जो है उसे अच्छा proper space provide करना है और most importantly space provide करने से ज्यादा important है कि वो आपके घर में set होना चाहिए और ठीक ठाक से उसने feeding करनी चाहिए तो अब बात करता है तीसरी गलत family के बार में तो बहुत से websites पे और बहुत से videos में आपको यह बोला गया रहेगा कि जबी भी आप turtle purchase करते हो turtles खरीते हो तो उनके लिए basking एरे आपको लगाना चाहिए उनको UV light लगाना चाहिए और यह सब नहीं किया तो turtle बेमार पढ़ जाएगा या turtle मर जाएगा तो यह सभी बात है यह बहुत ही important है एक turtle के लिए और आपने करनी भी चाहिए बट यह जरूरी नहीं है कि अगर आपने यह सब नहीं किया तो turtle मर जाएगे और यह कहने के बाद बहुत से लोग जो बोलेंगे कि मैं जूट बोल रहा हूँ तो इसका प्रूफ जो है आपके सामने है अगर आपने आपके turtle को UVB light प्रोवाइड नहीं किया बास्किंग गिरा प्रोवाइड नहीं किया बट अगर उसको time to time sunlight मिल रहा है अगर time to time उसका shell जो है वो dry हो रहा है और वो completely all the time पानी में नहीं रह रहा है तो आपके turtle को कोई परेशान ही नहीं होगी और यह जो आपके सामने मैं इसका प्रोव भी आपको जो है आपके सामने दिखा रहा हूँ क्योंकि इस turtle ने जो है अपनी complete life में कभी भी कोई UVB light नहीं देखी है और नहीं इसको कोई बास्किंग गिरा प्रोवाइड किया गया है बट यहाँ पे भी इसको रखा गया है इस इसको गटामिन्स मिल रहा है और इसका जो शेल का जो पार्ट है वो भी टाइम टू टाइम जो है यह ड्राय होता है तो अगर UVB light और बास्किंग गिरा लगाना compulsory होता तो यह जो आप आपके सामने यह जो टर्टल देख रहे हो यह इतना बड़े बड़ा साइज में कभी नहीं हो पाता अगर क्योंकि इसको तो कभी बास्किंग लाइट और UVB light प्रोवाइट नहीं की है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप टर्टल टैंक ले रहे हो तो अगर आप उसे सई से नहीं रख पा रहे हो तो आप बास्किंग गे रहा और UVB light ज़रूर लग कि उसका जो है वो जादा गिला भी नहां और ज्यादा ड्राइब भी नहां और उसके मन के अकार दिपानी के लाइं के इंदर रह सकता अबसकि को या पानी के बाहर अपना जो शेल ट्राय करने के लिए जा सकता है जिसे हम भास्किंग जी रह बोलते हैं वो आप उसे नैčर standings regarding turtles and turtle keeping अब हम बात करेंगे turtle food के बार में तो इनको कौन से food आप दे सकते हो या कौन से options available है turtles के लिए उसके बार में बात में बात करेंगे अभी जो है food के लेटेट बहुत से लोग problems face करते हैं जो भी लोग turtles buy करते हैं घर में first time रखते हैं food के लेटेट बहुत से लोग को problem होता है तो उसके बार में बात करते हैं बहुत से लोग जो है turtles घर में लेके आते हैं और बोलते हैं कि हमारा turtle जो है वो खाना नहीं का रहा है और बहुत से लोग के जो है अलग-अलग comments आते हैं कि हमने कल घर पे हम टर्टल्स लेकिया है और वो अभी तक खाना नहीं खा रहा है इवन कुछ लोगों ने ऐसे भी बोला है कि हमारी टर्टल्स वो एक दो महिने तक खाना नहीं खाया है और इसके बार में बस इतना कहूंगा कि टर्टल्स की जो स्टावेशन कैपसिटी है वो काफी ज्यदा होती है तो आपका टर्टल्स खाना था ये इसके ओपर एक बहुदी बड़ी रीजन होता इसके पीछे अगर आपको अरवानाज और शाक्स के बार में पता रहेगा तो अगर आप एक अरवाना गर में लेकर आते हो या आप शाक घर में रखते हो तो जब तक वो फिशस घर में आपके फिश्टाइंग में सेट नहीं हो जाती है और अरवानास और शाक्स को काफी टाइम लगता है फिश्टाइंग में सेट होने में और अगर हम इंसानों की बात करें तो हम भी अगर किसी अंजान जगा पे जाते हैं तो हम वहाँ पे तुरंट खाना नहीं खाते हैं तो यह जो behavior होता है यह same turtles के बार में होता है turtles जब भी कोई नई जगा पर अगर हम इने ले जाते हैं और वहाँ पर अगर हम इने तुरंत खाना दे तो ये तुरंत food जो accept नहीं करते हैं ये जो behaviors होता है ऐसे turtle का कि कोई नई जगा पर अगर उन्हें ले कर जाएं तो उन्हें उस जगा पर friendly होने में time लगता है और depend करता है कि आपने अपने turtle को कौन से जगा पर रखा है वहाँ का atmosphere कैसा है temperature कैसा है तो जब तक आपका turtle उस नहीं जगा पर settle नहीं हो जाता या comfortable नहीं हो जाता तो तब तक खाना नहीं खाएगा और कुछ turtles दो तिन दिन में settle हो जाता है कुछ turtles को एक हफ़ता लगता है settle होने में और कुछ turtles को एक महिना भी लग जाता है और कुछ-कुछ turtles जो कभी नहीं हो पाते हैं इसलिए वो काफी ज़्यादा starvation पे रहते हैं तो यह reason होता है कि अगर वो आपके environment में आपके area में अगर वो set नहीं हो पाए तो वो खाना नहीं खाते हैं तो अगर आपके turtles को घर में आप लेके आते हो तो अगर वो 2-4 दिन तक खाना नहीं खा रहा है तो वो बिल्कुल normal है आपको सबसे पहले उसकी उस जगा पे उसको comfortable feel कराना होगा जहाँ पे आपने उसे रखा है और आप उसे shell के उपर pet कर सकते हो जैसे हम किसी pet को करते है तो आपको आपके turtles को जो है सबसे पहले चीज़ आपको comfortable कराना है उसे ठीक टाक आपको space provide करनी है और अगर आप उसके साथ कोई turtle mate लेके आ रहे हो तो possibility ज़्यादा है कि वो जल्दी comfortable हो जाए तो अब बात करते है turtles के बिमारी के बार में और turtle के related problems के बार में तो जब भी आपको ही turtles खरीदने जाते है तो सबसे पहले आपको जो है उनकी eye check करनी चाहिए उनकी eye को देखना चाहिए तो यह कभी का बार turtles के आप ठीक से खुलनी पाते है तो यह सबसे पहले चीज जो है आपको check करनी है जब भी आप कोई turtle खरीदने जा रहे हो दूसरी बात जो है वो है इनके shells के बार में जब भी आप कोई turtle खरीदे तो उनका shells properly check करें आप क्योंकि अगर इनका जो shell अगर आपको soft लग रहा है या कमजोर लग रहा है तो आप उसे बिल्कुल बाई ना करें और shell check करने का एक सबसे सही तरीका है जो इनका edges होते हैं इनके shell के जो आप ये part देख सकते हो यहाँ के part आपको ये part इनके check करना है क्योंकि अगर ये part इनके shell का अगर soft हो जाता है तो ऐसे chances होते हैं और इसी possibility होती है कि वो turtle बहुत जल्द मरने वाला है इसलिए आप turtles को जब घर में भी लेके आते हो तो अगर आपने उनको ज़्यादा time पानी में रखा हो और उनका shell ठीक तरह से dry नहीं हो चुका है तो ये जो shell का portion है वो dry हो जाता है और shell के उपर आपको spots दिख जाता है और दूसरी बात अगर आपने इनके बहुत time तक गंदे पानी में रखा हो तो इनको आग के पास एक fungus तयार हो जाता है और इसके कारण इनकी आग बंद हो जाती है जिसके उपर बहुत से eye droplets available होते है बहुत सारे companies के eye droplets available होते है और अगर इनकी आग की जो problem होती है जो इनकी आग बंद हो जाती है तो अगर आप eye drop से भी ये ठीक नहीं हो पाती है जो आपको एक अफते तक डालने होते हैं तो यह जो turtles जो है completely blind हो जाते हैं तो अगर आपको आपकी turtles को यह परिशानी से बचाना है तो आपको इन्हें ज्यादा time तक जो है आपको इन्हें गंदे पानी में नहीं रखना है क्योंकि turtles जो है बहुत ज्यादा गंदा करते हैं तो आपको weekly, twice या thrice इनका पानी या जहाँ भी आपने इनको रखा है तो वो जो है आपको इनका area जो है clean करना है otherwise इनके जो है shells पे white spots आने लग जाते हैं और इनकी आग जो है बंद हो जाती है और सबसे बड़ी बात जो इनका shell जो है वो एक बार soft हो गया उसके बात जो है इनको काफी ज़्यादा problems हो जाते हैं और disease भी इनको काफी ज़्यादा हो जाती है तो अभी हम बात करेंगे turtle के food के options के बार में तो turtles के लिए आपके पास काफी सारे food options available है और मेरे पास यहाँ पे कुछ food options available है यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरे पास कुछ टायो के और हेलो पेट्स के turtle food available है तो यह जो होते है turtle sticks होते है जो most common turtle food होता है जो बहुत से लोग अपने turtles को देते हैं और यह easily available होते है market में online और offline और एक अच्छी चीज इनके बारे में कि यह काफी सस्ते आते है और अगर आपको और दूसरे brands चाहिए तो आप हिकारी का ले सकते हो turtle food और tetra का भी available है जिसका नामे tetra reptoman बट वो costly आते यह products आपको cheap price में मिलेंगे और यह Indian brands है अगर आपको हिकारी और tetra लेना है तो वो जो है international brands है और उनका भी quality काफी अच्छा है तो यह है इनके सारे packets और यह boxes में भी available होते हैं आपके पास चोटे turtle हो, कम turtles हो तो आप चोटे package ले सकते हो अगर आपके पास ज्यादा turtle हो यह आपको store करना है तो आप जो है ऐसे बड़े बड़े boxes ले सकते हो मैं आपको इनके prices भी बता देता हो साथ में तो अगर prices की बात करें तो सबसे पहले अगर हम देखेंगे तो यह एक kilo का pack है 1 kg का है जो आपको 550 रुपीज में मिलेगा यह हम बात कर रहे है Hello Pets के turtle sticks के बारे में दूसरा product यहाँ पर है 500 ग्राम का आदा किलो का जो आपको 300 रुपीज में मिलेगा फिर यहाँ पर आप देख सकते हो कि यह 500 ग्राम का tub यह 250 ग्राम का उसके उपर का 100 ग्राम का और फिर छोटा है 45 ग्राम का जो सबसे बड़ा है 500 ग्राम याने आदा किलो का वो आपको आएगा 300 रुपीज में उसके बाद में यहाँ पर 250 ग्राम का है जो 200 ग्राम है वो आपको 200 रुपीज में याने 200 रुपे में आएगा उसके बाद में यहाँ पर 100 ग्राम का tub है चोटा सा जो आपको 150 रुपीज याने 500 रुपे में आएगा फिर है सबसे चोटा वाला जो है 45 ग्राम का 45 ग्राम का जो आपको 90 रुपे याने 90 रुपीज में आएगा उसके बाद अगर हम टायो का टर्टल स्टिक्स देखेंगे तो यह है 250 ग्राम का मेरे पास और यह आपको आएगा 200 रुपीज में 250 ग्राम तो प्राइजिस के बाद फिश फूड के रिलेटेड आखरी चीज में आपको यह बताना चाहूंगा कि अगर आप हर एक पैकेट या बॉक्स देखेंगे इन टर्टल स्टिक्स का तो आप यहाँ पर देख सकते हो खिया पर लिखाई spiraulina added हर एक बॉक्स अगर अम देखेंगे तो सबकी उपर लिखाई spiraulina added तो जिस तरह से जो हम fish food के pellets देखते हैं उसके अंदर जो है असता जानते हैं होना बहुत ज़रूरी है जो है ingredient होता है उसी तरह से spiral लिना जो है turtle sticks में काफी ज़रूरी होता है तो मैं आपको यह कहूंगा कि यह जो सारे हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ यह popular brands है और जो international brands है जैसे की हिकारी और tetra तो यह सारे brands में तो यह of course होता ही है और अगर आप इन brands के अलावा अगर आप कोई और brand खरीदते है turtle sticks का तो कोई problem नहीं है बट आप एक चीज़ ज़रूर देखे कि spiral लिना उसमें हो और क्योंकि यह बहुत ही ज़रूरी होता एक turtle के लिए तो यह सारे turtle के brands जो popular brands है तो इसके अंदर आप देख सकते हो Hello Pet से Tio है Tio Discovery है और जो दो brand मेरे पास नहीं है वो है हिकारी और tetra के तो यह सारे popular brands है जो आप अपके turtle को आप इन में से कोई भी एक brand दे सकते हो और कुछ-कुछ turtle जो है चूजी भी होते है तो आपको देखना है अगर कुछ-कुछ बहुत से लोग जो है कमेंट करते है और मेरे खुद के फ्रेंड्स है वो बोलते है कि किन-किन के turtles है वो टायो के नहीं खाते है किसी के hello pets के खाते है तो ऐसा होता है कुछ-कुछ चूजी होते है तो आपको यह देखना है तो इसलिए मैं आपको सज़ेस्ट करूँगा कि आप ट्रायल पैक पोचेस करें अगर आपका turtle टायो नहीं खा रहा है त टायो का और जो दूसरा वाला है राइट इन साइड पे वो है hello pets का तो ऐसे उनकी appearance होती है यह sticks होते है और सबसे ज़्यादा लोग जो है यह prefer करते सबसे ज़्यादा मार्केट में turtles के लिए यह sticks available होती है इसके अलावा अगर आप देना चाहते हो तो आप अपने turtles को जो tube effects worms होते हैं जो freeze dried होते हैं जिनके cubes होते हैं वो आप दे सकते हो उसके बाद आप उनको shrimps दे सकते हो जो काफी ज़्यादा पसंद करेंगे इसके अलावा आप अपने turtles को धनिया दे सकते हो जिसको हम coriander बोलते हैं और आप उनको अपने turtles को इंसेक्स भी खाना पसंद होता है तो अगर आप उनको कभी कबार कुछ और ट्रीट देना चाहते हो तो आप दे सकते हो कुछ एक्स्परिमेंट कर सकते हो बट याद रहे आप उनको कुछ spicy ना दे और आप अपने turtles को live bloodworms भी दे सकते हो बहुत सारे turtles को live bloodworms देते हैं बट उनमें parasites हो सकता है इसलिए मैं आपको suggest नहीं करूंगा पर आप उनको feeding fish भी दे सकते हो बट अगेन parasites का problem हो जाता है बट turtles को live चीज़े खाना बहुत पसंद होता है जो है वराइटी का खाना पसंद होता है इसलिए मैं आपको suggest करूंगा कि स्टिक्स पे आपके turtles को आप ना रखे आप उनको वराइटी का खाना दे बहुत सारा खाना दे उनको अलग-अलग टाइप का फूड के बाद और एक चीज़ आपको मैं बताना चाहूंगा turtle eye drops के बार में मेरे पास है टायो का turtle eye drops और इसके बार में अगर आप चाहते हो कि मैं एक separate video बना हूँ turtle के swollen eyes के उपर तो आप मुझे comment section में जरूर बताईए तो मैं अभी आपको फिलाल short में बता देता हूँ त जो बहुत टाइम से अगर आपने अपके turtle का tank साफ नहीं किया हूँ है और जिसके अंदर आपने अपके turtle को रखा है वो पानी अगर बहुत टाइम से गंदा है तो उसकी आग जो है swollen हो जाती है और swollen होने के कारव में बंद हो जाती है खुल नहीं पाती है और दूसरी चीज विटामिन के कमी होने के कारण अगर आपके टॉर्टल्स को प्रॉपले विटामिन नहीं मिल रहे तो भी ये प्रॉबलम हो जाती है तो ये जो आई डॉप से आपको आपके टॉर्टल्स के आखों में डालना पड़ता है दो डॉप्स एक आख में और इसको आपको एक अफ़े तब कंटीनिव करना पड़ता है और इससे आपके टर्टल्स के आई जो होते हैं वो होपफुली खुल जाते हैं और स्वोलन आई जो है ठीक हो जाते हैं तो ये आई ड्रॉप तब ही काम आते हैं अगर आप चाहते हो कि मैं इसके बार में डीटेल में वीडियो बता हूँ तो आप मुझे कमेंट सक्षिन में जरूर बताईए इसके बार में So this was today's video about the radius slider turtles regarding turtle keeping and turtle myths तो आज के इस वीडियो में हमने काफी सारे turtle के myths और turtle के related जो बिमारी होती है अगर आज का आपको यह वीडियो पसंद आया रहेगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीज़े और ऐसे बने रहेए आपके अपने अपने चैनल आपके अगर आपके पास तर्टल आप घर में रखे और आप बहुत सरे प्रॉब्लम से प्रेस करें तो आप कमेंट सेक्श आप हुत बहर आप से सकते हमार्स कर आप